आज मैं आपके एक ऐसे घरेलो hacks लेके आई हैं, दोस्तों जिसे आप जानके भी अन जाने, बहुत सिंपल यह hacks है आपके किचन में ही यह सारे hacks है बस उन hacks को हम यूज नहीं कर पाथे, बहुत सिंपल तरीके से मैंने आज आपके साथ शेयर करें यह hacks जो आपकी kitchen में आपकी बहुत जादा help करने वाले, आपकी life में बहुत जादा help करने वाले तो चलिए start करते हैं दोस्तों MAR elemon की घर के काम जैसे खाना काने की जैसे होता है जैसे आप रोज खाना काती है वैसे ही आपको रोज घर के काम करने होते हैं बट रोज वो energy नहीं रहती तो इस energy को बरकरार रखने के लिए आपके साथ एक simple सा hack share करो दोस्तों तो जब भी आप घर के काम करें दोस्तों तो गाने सुनते वे आप घर के काम और तेजी से होंगे अच्छे से होंगे और साथी साथ ये आपकी body को बिल्कुल भी low feel नहीं कराएगा तो जो भी आपके favorite गाने है उसकी एक list तयार कर लीजे उसे चाहब speaker पे लगाए चैफोन पे लगाए ये जो भी आपके पास साधन है उस पे लगाके उसे सुनिए यहाँ पे मैं पंजाबी गाने सुनती हूँ जातर पहला hack यह है दोस्तों कि जबी में आलू को बॉइल करते हैं तो जो आलू करते टाइम पानी आपको पता है बहुत ज़्यादा गरम रहता है एक दम उबलता उबलता पानी जिसे हम सिंख में ऐसे ही फेक देते हैं इसको रियूस करने का तरीका यह है कि आप एक बॉल ले ले बॉल में आप थोड़ा सा डिटर्जन पाउडर डाल दीजिए और इस आलू के पानी को आप इसके अंदर एट कर लीजिए इस पानी में आप जितने भी आपके डस्टर है कीचन डस्टर वो डाल दीजिए और उ अधरर-पोल गुने होजये तो मेरी नेक्स्टि gör अक्सर हमारे पास अधरर श्री पान और कडाई त्रूमें इस तरीके से नीचे से बर्नर की निसान हो जाते हैं यह वह स्ततरिकी से बैक से पुरा काला हो जाता है एक सिंबल है मैं अपके सधा़श्यै करूं दोस्तों आपको कोई स्क्रबर नहीं लेना है यहां पर कुछ नहीं लेना है बस आपको रेत लेनी है आप यहां पर रेत लेंगे और रेत से आप हलकी हाथों से भी मसाज करेंगे तो आप देखेंगे जितना भी ब्लैक स्पॉर्ट से यह दीरे दीरे रिमूव होने लग रहा और हाथ से देखे मेरा पूरा फ्राइपान क्लीन हो चुका है आपके बगल में कंस्रक्शन का काम हो रहा तो आप थोड़ा सा रेट लाके रख लीजिए और यह आपके बड़तनों को क्लीन करने के लिए बहुत ही अमीजिंग स्क्रबर है उसके बाद बस जैसे मैं डेश करते हैं लेसन चलते हैं हमारे हाथों में बहुत ज्यादा बैड़ स्मेल आने लगती है और यह बैड़ स्मेल भागती नहीं है खासकर मैं जब यूज करती हूं क्रीम लगाने की वह तो वह महक मेरे दिमाग पे चर जाती है तो एक सिंपल सा हैक इसका यह है कि आपको लेना स्पूनमें स्पूनमी और स्पूनमी स्पून और जब आप रब करेंगे तो जितनी भी स्मैल है यह सkovूनमें आजयगे हैं एपके हातों में बिल्कुल सुचमी महक नहीं रही गी दिम कल्राथ ड्रा रेसिए लीकौ कि अगर हम इसे ह ही तरी केंonia में रखती है और अगर हम जो क्रीम होती है वह कंटेनर में लग जाती है तो सिंपल जो भी आपके उस तरीके का मेर पर इक box है वह आ ले लीजिए और उस box के अंदर आपको नहीं रखना है इसे आपको जो box की lid है उसमें आपको इस pastry या cup के टुकड़े को रखना है इस तरीके से ये box है इसको आपको ट उपर से आप लेड लगा लीजिए इस तरीके से तो जो पेस्टी है उसकी क्रीम इदर उदर बिल्कुल नहीं फैलेगी और इसको ऐसे ही आप फ्रिज पे रख लीजिए और बस निकालने के लिए भी बहुत आसान है तो आई होब दोस्तों आज की टिप्स अंट्रिक्स आपक बहुत आब से घ्ल्सकुर नहींárंगी betop Life चलेगी – आए जए और झांड़र, टोस्तों की झालने कामा चले किस्टी आपका किर जवाना की थया।